जैसा कि आप सभी जानते हैं, यीशु इस पृथ्वी पर 2000 वर्ष पहले आए, भविष्यवाणी के अनुसार सिय्योन को स्थापित किया और स्वर्ग चले गए।
여러분도 잘 아시는 것처럼 예수님께서 이 땅에 오셔서 시온을 2000년 전 예언 따라서 세우시고 올리우셨습니다.
यीशु के स्वर्गारोहण के बाद अंधकार का युग आया।
올리우시고 난 이후에 중세 종교 암흑기를 통해서 안식일 진리가 없어지고 유월절이 없어지고 새 언약의 절기가 없어지고 하나님의 율례와 규례와 법도가 완전히 변개가 되어
सब्त के दिन का सत्य, फसह और नई वाचा के पर्व गायब हो गए। परमेश्वर के आज्ञाएं, नियम और व्यवस्था पूरी तरह से बदल गए और चर्च में मूर्ति पूजक नियम प्रकट होने लगे।
없던 규례가 이상하게 새롭게 생겨나기 시작했습니다. 그 중에 대표적인 것이 있다면 우리가 잘 알고 있는 크리스마스라든가 추수감사절, 부활절 계란 먹는 습속이라든지 부활절 토끼라든지 이런 이방인의 종교에서 행해왔던 것이 전부 기독교 안으로 유입되고 영입되기 시작했던 것입니다.
उनमें से कुछ नियम है जिससे आजकल लोग बहुत परिचित हैं। क्रिसमस, धन्यवाद का दिन, पुनरुत्थान के दिन अंडे खाने की प्रथा और ईस्टर का खरगोश। मूर्तिपूजक धर्मों की इन सभी प्रथाओं को ईसाई धर्म से परिचित कराया गया और लोगों ने चर्च में इन मूर्तिपूजक नियमों का पालन करना शुरू किया।
이 상황을 영적으로 바라보게 될 때에는 시온이 어떻게 된 상태라고 볼 수 있습니까?
जब हम आत्मिक दृष्टिकोण से इस स्थिति की जांच करते हैं तो सिय्योन की स्थिति क्या हो गई है?
예, 시온이 무너진 상태라고 볼 수가 있겠습니다.
हम कह सकते हैं कि सिय्योन नष्ट हो गया है।
그렇다면 이 시온에 대해서 이사야 33장 20절의 말씀 보겠습니다.
फिर आइए यशायाह अध्याय 33 आयत 20 के माध्यम से सिय्योन के बारे में अध्ययन करें।
이사야 33장 20절의 말씀 보시면 우리의 절기 지키는 뭐라고요?
यशायाह अध्याय 33 आयत 20 में लिखा है, हमारे पर्व अर्थात परमेश्वर के पर्वों के नगर सिय्योन पर दृष्टि कर।
시온성을 보라고 했습니다. 자, 그럼 이 시온에 대해서 우리가 먼저 알아야 될 것이 있다면 시온에는 두 종류의 시온이 있다고 했죠.
सिय्योन के बारे में हमें एक बात पता होनी चाहिए। बाइबल हमें सिखाती है कि सिय्योन दो प्रकार के होते हैं।
영적인 시온이 있고 육적인 시온이 있습니다.
आत्मिक सिय्योन है और शारीरिक सिय्योन है।
예, 육적인 시온은 다윗에 의해서 세워진 팔레스타인 지역에 있는 그러한 시온이고, 영적인 시온은 다윗의 예언의 그 실체로서 에스겔 37장 24절에 보시면 등장하시는 예수 그리스도께서 세우신 절기 지키는 곳이 바로 시온이 되겠습니다.
शारीरिक सिय्योन की स्थापना राजा दाऊद ने की थी और यह फिलिस्तीन में स्थित है। आत्मिक सिय्योन यीशु मसीह द्वारा स्थापित किया गया है, जो यहेजकेल अध्याय सैंतीस आयत चौबीस में भविष्यवाणी किए गए भविष्य सूचक राजा दाऊद है। उन्होंने आत्मिक सिय्योन की स्थापना की, जो परमेश्वर के पर्वों का नगर है।
안식일 그 주간마다 행해지는 절기라고 레위기 23장에 기록하고 있습니다.
लेव्यव्यवस्था अध्याय तेईस में लिखा है कि सब्त का दिन एक साप्ताहिक पर्व है।
또 연간 매년마다 우리가 지켜야 될 절기로 유월절과 또 무교절, 또 초실절, 또 칠칠절, 나팔절, 대속죄일, 초막절, 이런 이제 일곱 가지의 절기들이 있습니다.
साथ ही सात वार्षिक पर्व हैं जिन्हें हमें हर साल मनाना चाहिए। फसह, अखमीरी रोटी का पर्व, प्रथम फल का पर्व, सप्ताहों का पर्व, नरसिंगों का पर्व, प्रायश्चित का दिन और झोपड़ियों का पर्व।
이런 이제 절기를 지키는 그곳을 성경에서는 이사야 33장 20절에는 시온이라고 이렇게 알려주고 있습니다.
यशायाह अध्याय 33 आयत 20 में बाइबल हमें सिखाती है कि सिय्योन वह स्थान है जहां परमेश्वर के ये सभी पर्व मनाए जाते हैं।
팔레스타인에 있는 그 육적 시온을 가리키는 것이 아니라 오늘 우리가 영적 시온에 대한 예언적인 그 부분을 지금 보고자 하는 것입니다.
ये फिलिस्तीन में स्थित भौतिक सिय्योन का उल्लेख नहीं करता है। आज हम आत्मिक सिय्योन की भविष्यवाणियों के बारे में अध्ययन करने की कोशिश कर रहे हैं।
33장 20절 다시
आइए अध्याय 33 आयत 20 फिर से देखें।
우리의 절기 지키는 시온성을 보라.
हमारे पर्व के नगर सिय्योन पर दृष्टि कर।
내 눈에 안정한 처소된 예루살렘이 보이리.
तू अपनी आँखों से यरूशलेम को देखेगा, वह विश्राम का स्थान और ऐसा तंबू है जो कभी गिराया नहीं जाएगा, जिसका कोई खूंटा कभी उखाड़ा न जाएगा और न कोई रस्सी कभी टूटेगी।
그것은 옮겨지지 아니할 장막이라. 그 말뚝이 영영이 뽑히지 아니할 것이요 그 줄이 하나도 끊치지 아니할 것이며 여호와께서는 어디에 계신다고요?
वहाँ ये जगह क्या है? ये सिय्योन है। महाप्रतापी यहोवा हमारे लिए रहेगा। वह बहुत बड़ी बड़ी नदियों और नहरों का स्थान होगा, जिसमें डांट वाली नाव न चलेगी और न शोभायमान जहाज उसमें होकर जाएगा।
거기에서 즉 시온에서 위엄 중에 우리와 함께 계시리니 그곳은 마치 노지라는 배나 큰 배가 통행치 못한 모든 호수나 강이 버림받은 것이라.
क्योंकि यहोवा हमारा न्याय, यहोवा हमारा हाकिम, यहोवा हमारा राजा है, वही हमारा उद्धार करेगा।
대저 여호와는 우리의 재판장이시요 여호와는 우리에게 율법을 세우신 자시요 여호와는 우리의 왕이시니 우리를 구원하실 것임이라 했습니다. 결국 구원은 시온에서 이루어집니다.
आखिरकार उद्धार सिय्योन से आता है।
하나님도 어디 계신다고요?
परमेश्वर कहाँ निवास करते हैं? वो सिय्योन में निवास करते हैं।
시온에 계십니다. 근데 초림 때 이렇게 절기지키는 시온을 온전히 건설해 놓으시고 올리우셨는데 4세기경에 와서는 안식일 제도부터 유월절 제도부터 사라져버리게 됩니다.
दो हजार साल पहले यीशु ने परमेश्वर के पर्वों के नगर सिय्योन की स्थापना की और स्वर्ग पर चढ़ गए। लेकिन चौथी शताब्दी में सब्त के दिन और फसह को नष्ट कर दिया गया।
또 없던 십자가가 도입되고 크리스마스 같은 제도들이 도입되면서 하나님의 절기는 이 땅에서 완전히 다 소멸되고 사라져버리게 됩니다.
इसके अलावा चर्च को क्रूस की उपासना और क्रिसमस का परिचय दिया गया और परिणामस्वरूप परमेश्वर के पर्व पूरी तरह से पृथ्वी से गायब हो गए।
그럼 그 상태를 영적으로는 시온이 어떻게 됐다고 볼 수 있습니까?
तब आत्मिक रूप से सिय्योन के बारे में क्या कहा जा सकता है? सिय्योन को क्या कर दिया गया?
예, 무너졌다라고 볼 수 있겠죠.
सिय्योन को नष्ट कर दिया गया।
시온이 황무지가 되어버렸다.
हम कह सकते हैं कि सिय्योन एक बंजर भूमि बन गया, यह उजाड़ हो गया।
황폐해져 버렸다. 이렇게 볼 수가 있겠습니다. 이렇게 해서 하나님의 새 언약의 생명의 절기나 진리는 완전히 다 없어지게 되고 오히려 이방 종교의 그 내용들이 교회 안에 들어와서 그것이 마치 하나님을 섬기는 규례인 횡행하게 되는 내용을 우리가 쉽게 살펴볼 수가 있습니다.
परमेश्वर की नई वाचा, जीवन के पर्व और सत्य को पूरी तरह से नष्ट कर दिया गया और मूर्तिपूजक धर्मों को चर्च में पेश किया गया। हम देख सकते हैं कि इस तरह के मूर्तिपूजक नियम पूरे चर्च में ऐसे फैले हुए हैं जैसे कि यह परमेश्वर की आराधना करने का सही तरीका हो। इसके द्वारा मैं उपदेश को समाप्त करना चाहूँगा।
오늘 말씀은 이것으로 마칩니다.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.